हेलो गाइस, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल में। तो आज हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं इंडिया और श्रीलंका के बीच जो पहला टी ट्वेंटी मैच खेला जाने वाला है आज शाम को सात बजे, उस मैच के बारे में जो कि खेला जाएगा वानखेड़े स्टेडियम मुंबई इंडिया में। तो इस मैच की मैं आपको पूरी पूरी जानकारी देने वाला हूँ, इन डेप्थ एनालिसिस करके दूंगा आपको इस मैच की। साथ में आपको टॉप टॉप बैटर्स के साथ साथ फोर ओवर बॉलर्स और लास्ट में डेमो टीम भी मिलने वाली है। तो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को अंत तक देखें, जिससे आपको आपके DREAM11 की टीम बनाने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प हो जाएगी। अगर मैच की बात करें तो पिच की बात करें, ध्यान रखना अच्छा बैटिंग पिच होगा, बहुत ही अच्छा, जहां पर टीम चेज करना पसंद करेंगी, ड्यू गिरेगा इसके कारण। और ये पिच स्पिनर्स और फास्ट बॉलर दोनों को बराबर हेल्प करता है। एवरेज पासिंग स्कोर की बात की है तो एक सौ सत्तर से एक सौ अस्सी बन सकता है, मतलब कि हाई स्कोरिंग मैच होने वाला है। इंडिया और श्रीलंका के बीच हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की बात की है टी ट्वेंटीज में टोटल छब्बीस मैच हुए हैं। इंडिया ने सत्रह मैचों में जीत दर्ज की है, श्रीलंका ने आठ मैचों में जीत दर्ज की है। एक मैच वॉश आउट हो गया था, श्योरली इंडिया का पल्ला भारी है। और इस ग्राउंड पर मैचेस की बात की जाए टोटल एक सौ ग्यारह टी ट्वेंटीज और आईपीएल के मैचेस खेले गए हैं। बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने पचास मैचों में जीत दर्ज की है, बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने इकसठ मैचों में जीत दर्ज की है। थोड़ा बहुत एडवांटेज बैटिंग फर्स्ट सेकंड करने वाली टीम को रहेगा, जैसा कि मैंने बताया। अब हम लोग पहले बात करेंगे इंडिया की। तो इंडिया की बात की जाए तो इनको पिछले पांच टी ट्वेंटी मैच में दो तीन में जीत मिली है, एक में हार मिली है, एक मैच टाई हो गया था। यहाँ से ओपन करने वाले हैं ईशान किशन, उनके साथ ओपन करेंगे ऋतुराज गायकवाड़ मोस्ट प्रोबेबली। ईशान किशन की बात की है टी ट्वेंटी में इक्कीस मैच खेला है, पाँच सौ नवासी रन स्कोर किया उनतीस की ओर से। हेड टू हेड मैच की बात की जाए श्रीलंका के खिलाफ तीन टी ट्वेंटी मैच खेला है, एक सौ पच्चीस रन स्कोर किया है। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो तगड़े फॉर्म में चल रहा है, मस्ट पिक होने वाला है हेड टू हेड कॉन्टेस्ट में। खासकर ऋतुराज गायकवाड़ आएंगे टी ट्वेंटी में, इनके नाम नौ मैच में एक सौ पैंतीस रन सोलह की ओर से। हेड टू हेड मैच की बात की है श्रीलंका के खिलाफ दो टी ट्वेंटी मैच खेले, पैंतीस रन स्कोर कर पाए हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की है तगड़े फॉर्म में चल रहा है। साथ में साथ ध्यान रखना कि ये जो नौ टी ट्वेंटी के मैच खेला है इसमें इसका रिकॉर्ड इतना अच्छा नहीं है, लेकिन प्लेयर अच्छा है, ध्यान रखना। सूर्य कुमार यादव आएंगे टी ट्वेंटी में, इनके नाम बयालीस मैच में चौदह सौ आठ रन है, चौवालीस की बेहतरीन ओर से। हेड टू हेड मैच की बात की है दो मैच खेला श्रीलंका के खिलाफ जिसमें चौरासी रन स्कोर किया है। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो चौंतीस not out, छः नब्बे पंचानवे और अड़तीस, ये भी अच्छे फॉर्म में चल रहा है, रिकॉर्ड भी अच्छा है, मस्ट पिक होने वाला है। संजू सैमसन आएंगे टी ट्वेंटी में, इनके नाम सोलह मैच में दो सौ छियानवे रन है, इक्कीस की ओर से। हेड टू हेड मैच की बात की जाए तो श्रीलंका के खिलाफ सात टी ट्वेंटी के मैच खेल चुके हैं, ध्यान रखना, जिसमें सिर्फ सत्तानवे रन स्कोर कर पाए हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो अच्छे फॉर्म में चल रहा है, ध्यान रखना। हार्दिक पांड्या आएंगे टी ट्वेंटी में, इनके नाम इक्यासी मैच में ग्यारह सौ साठ रन है, बासठ विकेट भी निकाले हैं, right arm fast medium bowling करते हैं। हेड टू हेड मैच की बात की जाए तो नौ मैच खेले हैं श्रीलंका के खिलाफ टी ट्वेंटी में, जिसमें बहत्तर रन स्कोर किया है, नौ विकेट निकाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए अट्ठारह रन दो विकेट, तिरसठ रन जीरो विकेट, तेरह रन तीस not out. ध्यान रखना पिछले दो टी ट्वेंटी मैचों में बॉलिंग नहीं कराया है और खासकर अगर एक कैप्टन है तो बॉलिंग कराने के इसके चांसेस बहुत ही कम रहेंगे, एक दो ओवर करा सकता है। दीपक हुड्डा आएंगे टी ट्वेंटी में, इनके नाम पंद्रह मैच में तीन सौ दो रन है, पांच विकेट निकाले हैं। राइट आर्म कभी कभार बॉलिंग करा लेते हैं, एक दो ओवर करा सकता है इस मैच में, ध्यान रखना। हेड टू हेड मैच की बात की जाए चार मैच खेला है, चौबीस रन स्कोर किया है श्रीलंका के खिलाफ, जीरो विकेट निकाला है। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो एक सौ तैंतीस, एक सौ पचपन not out, एक विकेट, चौरानवे जीरो विकेट, दो विकेट। अक्षर पटेल आएंगे टी ट्वेंटी में, इनके नाम सैंतीस मैच में एक सौ इकहत्तर रन है, चौंतीस विकेट निकाले हैं। हेड टू हेड मैच की बात की जाए श्रीलंका के खिलाफ एक टी ट्वेंटी में मैच खेले थे जिसमें कोई विकेट नहीं निकाल पाए थे।
रिसेंट फॉर्म की बात की जाए चौदह रन एक विकेट चार विकेट चार रन जीरो विकेट चौंतीस रन तीन विकेट। हर्षल पटेल आएंगे टी ट्वेंटी में, इनके नाम चौबीस मैच में सतहत्तर रन है, सत्ताईस विकेट निकाले हैं, थोड़ी बहुत बल्लेबाजी कर लेता है। हेड टू हेड मैच की बात की जाए तो श्रीलंका के खिलाफ तीन टी ट्वेंटी के मैच खेले हैं, दो विकेट निकाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए सत्रह रन जीरो विकेट पांच not out एक विकेट दो विकेट एक विकेट और एक विकेट। अर्शदीप सिंह आएंगे टी ट्वेंटी में, इनके नाम इक्कीस मैच में तैंतीस विकेट है। हेड टू हेड मैच की बात की जाए एक मैच खेले कोई विकेट नहीं मिला। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए जीरो विकेट चार wicket zero wicket did not ball नौ रन जीरो विकेट। युजवेंद्र चहल आएंगे टी ट्वेंटी में, इनके नाम इकहत्तर मैच में सत्तासी विकेट है और श्रीलंका के खिलाफ टी ट्वेंटी में इसका रिकॉर्ड बहुत ही शानदार है, ध्यान रखना। दस मैच में बीस विकेट है। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए जीरो विकेट जीरो विकेट पांच रन जीरो विकेट तीन विकेट और जीरो विकेट। उमरान मलिक आएंगे आईपीएल में, इनके नाम सत्रह मैच में चौबीस विकेट है। इंडिया के लिए टी ट्वेंटी में अभी तक सिर्फ तीन मैच खेले हैं जिसमें दो विकेट निकाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए एक विकेट दो विकेट दो विकेट अठारह रन एक विकेट छह रन जीरो विकेट। स्टार्टिंग के ऊपर से हाथ डालने वाले हैं A Singh U Malik A Patel. Death के ऊपर डालेंगे Yash Pandey Yash Patel you Malik और ए सिंह। बेंच में बहुत सारे प्लेयर हैं, अगर कोई खेलता है स्टेट टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। अगर यहाँ से टॉप प्लेयर्स की बात करें तो पिक कर सकते हैं। ईशान किशन को पिक करना ये मस्ट पिक होने वाला है। अगर आपको ईशान किशन को ड्रॉप करना है संजू सैमसन को पिक कर सकते हैं। उसके साथ साथ ऋतुराज गायकवाड़ सूर्य कुमार यादव को पिक करना ही है। उसके साथ साथ अगर बात की जाए हार्दिक पांड्या को ऑलराउंडर सेक्शन से पिक कर सकते हैं। उसके साथ साथ अगर बात की जाए तो बॉलिंग सेक्शन से आप पिक कर सकते हैं हर्षल पटेल को या फिर अर्शदीप सिंह में से किसी एक को। उसके साथ साथ युजवेंद्र चहल को पिक करना ही है। तो तो ये तो बात हो गई इंडिया की। बात करते हैं दूसरी टीम यानी श्रीलंका की। श्रीलंका की बात की जाए इन्होंने टी ट्वेंटी के लास्ट पांच मैचों में से दो में जीत मिली, तीन में हार करा रहे हैं। यहाँ से ओपन करने वाले हैं पथुम निशंका, उनके साथ ओपन करेंगे कुशल मेंडिस। पथुम निशंका की बात की जाए टी ट्वेंटी में छत्तीस मैच खेल चुके हैं, एक हज़ार पंद्रह रन स्कोर किया है। हेड टू हेड मैच की बात की जाए तो इंडिया के खिलाफ पांच मैच खेले हैं, एक सौ अट्ठाईस रन स्कोर किया है। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो उनतीस छब्बीस पंद्रह पैंतीस और दो। कुशल मेंडिस आएंगे टी ट्वेंटी में, इनके नाम उनचास मैच में एक हज़ार उनसठ रन है बाईस की ओर से। हेड टू हेड मैच की बात की जाए तो इंडिया के खिलाफ तीन टी ट्वेंटी के मैच खेला है, एक सौ तेईस रन स्कोर किया है। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो बहत्तर जीरो अट्ठावन सत्रह और चार। ध्यान रखना ये सारे प्लेयर श्रीलंका के एल पी एल खेल कर आ रहे हैं, लंका प्लेयर, तो इनका टी ट्वेंटी का रिसेंट का एक्सपीरियंस है, तो ये मस्ट पिक होने वाले हैं दो के दोनों प्लेयर, ध्यान रखना। धनंजय डी सिल्वा आएंगे टी ट्वेंटी में, इनके नाम तैंतीस मैच में छह सौ छब्बीस रन है, बारह विकेट निकाले हैं। राइट आर्म ओवर कभी कभार बॉलिंग करा लेते हैं, ध्यान रखना। हेड टू हेड मैच की बात की जाए तो छह मैच खेले हैं इंडिया के खिलाफ टी ट्वेंटी में, एक सौ छियालीस रन स्कोर किया है, जीरो विकेट निकाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो उनतीस रन जीरो विकेट दस रन उन्नीस रन एक विकेट और जीरो रन। चरित असलंका आएंगे टी ट्वेंटी में, इनके नाम इकतीस मैच में छह सौ इकसठ रन है, जीरो विकेट निकाले हैं। हेड टू हेड मैच की बात की है तो पांच मैच खेले हैं इंडिया के खिलाफ टी ट्वेंटी में, एक सौ तीन रन स्कोर किया है। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो बारह छः दस चौंसठ इकतीस रन जीरो विकेट। कभी कभार गेंदबाजी करा सकता है चरित असलंका एक दो ओवर, और खासकर अगर धनंजय डी सिल्वा है टीम में तो चरित असलंका की गेंदबाजी कराने के चांसेस बहुत कम है, ध्यान रखना। भानुका राजपक्षा आएंगे टी ट्वेंटी में, इनके नाम पैंतीस मैच में छह सौ छाछठ रन है। हेड टू हेड मैच की बात की है तीन मैच खेले इंडिया के खिलाफ चौंतीस रन स्कोर किया है। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो अड़तीस अट्ठारह चार जीरो जीरो। दसुन सनाका आएंगे टी ट्वेंटी में, इनके नाम बयासी मैच में बारह सौ चार रन है, इक्कीस विकेट निकाले हैं। राइट आर्म मीडियम कभी कभार गेंदबाजी करा लेते हैं, ध्यान रखना। अगर गेंदबाजी कराता है तो या तो शुरुआत में एक ओवर कराएगा या तो डेथ में एक ओवर करा सकता है। हेड टू हेड मैच की बात की है तो इंडिया के खिलाफ उन्नीस मैच खेले हैं टी ट्वेंटी में, तीन सौ छह रन स्कोर किया, बारह विकेट निकाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की है जीरो रन जीरो विकेट बीस रन बारह रन एक विकेट चौदह रन ज़ीरो विकेट। वनिंदु हसरंगा आएंगे टी ट्वेंटी में, इनके नाम बावन मैच में चार सौ तिहत्तर रन छियासी विकेट निकाले हैं। हेड टू हेड मैच की बात की है, सात मैच खेले इंडिया के खिलाफ पैंतालीस रन स्कोर कर पाए हैं, दस विकेट निकाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए जीरो विकेट, ग्यारह रन एक विकेट, तीन रन जीरो विकेट, सतहत्तर not out zero wicket. अच्छी शानदार फॉर्म में है, मस्ट पिक होने वाला है। कैप्टन वाइस कैप्टन का प्रबल दावेदार रहेगा DREAM11 की टीम में, ध्यान रखना। वनिंदु हसरंगा चमका करुणारत्ने आएंगे टी ट्वेंटी में, इनके नाम अड़तीस मैच में दो सौ सत्तावन रन इक्कीस विकेट निकाले हैं। हेड टू हेड मैच की बात की है, सात मैच खेले इंडिया के खिलाफ अड़तालीस रन स्कोर कर पाए हैं, चार विकेट निकाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए चार विकेट, तेरह not out zero wicket, चौदह not out एक विकेट, छह रन जीरो विकेट। चमका करुणारत्ने एक ऐसा बल्लेबाज है और गेंदबाज है जो मार खाता है, मतलब अच्छी अच्छी ज़्यादा इकोनॉमी से रन देता है, तो इसको आप ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन खेल सकते हो, एक अच्छा पिक हो सकता है। महेश थिक्साना आएंगे टी ट्वेंटी में, इनके नाम बत्तीस मैच में इकतीस विकेट है। हेड टू हेड मैच की बात की है, एक मैच खेले एक विकेट निकाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो जीरो विकेट, एक विकेट, एक not out, एक विकेट, दो विकेट, एक रन, एक विकेट। लाहिरू कुमार आएंगे टी ट्वेंटी में, इनके नाम पच्चीस मैच में तीस विकेट है। हेड टू हेड मैच की बात की जाए, इंडिया के खिलाफ छह मैच खेले हैं, टी ट्वेंटी में सात विकेट निकाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए दो विकेट, एक not out, zero wicket, चार विकेट, दो विकेट, जीरो विकेट। कसुन रस्ता आएंगे टी ट्वेंटी में, इनके नाम तेरह मैच में तेरह विकेट है। हेड टू हेड मैच की बात की जाए दो मैच खेले तीन विकेट निकाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए पिछले शुरुआत के दो मैच में विकेट नहीं मिला और दो विकेट, चार विकेट, एक विकेट का स्कोर है। स्टार्टिंग ओवर से हेड डालने वाले हैं के रिस्ता, एल कुमार, एम थिक्साना। डेथ ओवर डालेंगे L Kumara, W Hasaranga, D Shanaka, K रिस्ता। बेंच में बहुत सारे प्लेयर हैं, अगर कोई खेलता है स्टेट टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। अगर यहाँ से टॉप प्लेयर्स की बात करें तो पिक कर सकते हैं। बैटिंग सेक्शन से आप पिक कर सकते हैं, पथुम निशंका को पिक करना ही है। उसके साथ साथ चरित श्रीलंका को भी ट्राई कर सकते हैं। उसके साथ साथ अगर बात की जाए कुशल मेंडिस, धनंजय स्लो को पिक करना ही है हेड टू हेड कॉन्टेस्ट में खासकर। उसके साथ साथ अगर बात की जाए तो पिक कर सकते हैं दसुन सनाका को और चमिका करुणारत्ने में से किसी एक को आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। वनिंदु हसरंगा को पिक करना ही है। उसके साथ साथ अगर बात की जाए तो इधर से आप महेश थिक्साना को अगर पिक कर रहे हैं तो ऊपर से शुरुआत के ऋतुराज गायकवाड़ या ईशान किशन में से किसी एक को ड्रॉप करना पड़ेगा, क्योंकि ये शुरुआत में ही अधिकतर बॉलिंग कराता है, तीन से दो से तीन ओवर करा देता है महेश थिक्साना शुरुआत में ही। तो अगर ये शुरुआत में गेंदबाजी कराता है और उधर से आप दोनों प्लेयर को पिक करते हैं तो इनको पिक करने वाला नहीं रहेगा, क्योंकि ये विकेटलेस हो जाएंगे। उनके साथ साथ आप पिक कर सकते हैं लाहिरू कुमार या कुशल रुस्ता में से किसी एक को, अगर आपको महेश थिक्साना को पिक नहीं करना है तो। तो एनालिसिस वाला पार्ट हो चुका कंप्लीट। अब बात करते हैं डेमो टीम की। डेमो टीम की बात करने से पहले बस आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को प्लीज एक लाइक कर दीजिएगा। बात करते हैं डेमो टीम की। और डेमो टीम में मैंने विकेट कीपिंग सेक्शन से रखा है के मेंडिस आई किशन को। बैटिंग सेक्शन से मैंने रखा है S Yadav, P Nissanka, R Gaikwad को। ऑलराउंडर सेक्शन से मैंने रखा है H Pandya, W Hasaranga, D D Silva को। और बॉलिंग सेक्शन से मैंने रखा है वाई चाहल, ए सिंह, के रिस्था को। कैप्टन में रहने वाले हैं यश यादव, वाइस कैप्टन रहेंगे डब्ल्यू हसरंगा। लेकिन फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी टॉस और लाइन शॉर्ट होने के बाद। तो thank you भाइयों को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना मत भूलना, क्योंकि टेलीग्राम चैनल पर आपको फाइनल टीम मिलती है। Thank you.